क्या 2024 चुनाव के लिए बीजेपी को अमित शाह की चाणक्य नीति पर भरोसा नहीं है? क्या 2024 चुनाव में अमित शाह का शहमात का खेल फेल होता हुआ नजर आ रहा है? चौंकाने वाली बात लगती है, सुनने में आपको अटपटा लग रहा होगा, लेकिन जेपी नड्डा के एक फैसले ने 2024 लोकसभा चुनाव की तस्वीर बदलने का काम किया है। तो क्या खबर निकलकर सामने आई है जिससे सियासत में खलबली मच गई है? खबर देखिएगा हिंदुस्तान की। इसमें लिखा हुआ है कि अमित शाह नहीं, इन तीन नेताओं को बीजेपी ने दिया 2024 में 400 से अधिक सीटें जिताने का टारगेट। तो जो टारगेट अमित शाह को दिया जाता था वो टारगेट इस बार अमित शाह को नहीं बल्कि तीन अन्य बीजेपी नेताओं को दिया गया है। टारगेट रखा गया है 400 सीटें जीतने का, लेकिन आप देख सकते हैं कि इस बार भरोसा भारतीय जनता पार्टी का अमित शाह पर नहीं बल्कि तीन अन्य बीजेपी नेताओं पर दिखाई दे रहा है। कहा तो ये जाता है कि अमित शाह की चाणक्य नीति वहां पर भी कमाल दिखा देती है जहां पर बीजेपी को बहुमत नहीं मिलता है, लेकिन इस बार आप देख सकते हैं कि 2024 में बहुमत लाने के लिए अमित शाह को ही किनारा किया गया है, तो सवाल बड़े खड़े हो गए हैं। तो क्या फैसला लिया है बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने और कौन है वो तीन नेता जिन्हें अमित शाह के बजाय सौंपी गई है ये बड़ी कमान, बड़ी जिम्मेदारी, हम आपको बताते हैं। खबर देखिएगा हिंदुस्तान की, इसमें लिखा हुआ है कि आम चुनाव में जीत दर्ज करने के उद्देश्य से भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने पिछले दिनों अहम फैसला लिया। इसके तहत उन्होंने तीन सदस्यीय टीम नियुक्त की। इन तीन नेताओं में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह नहीं बल्कि अन्य नेता शामिल हैं। इस बैकरूम टीम में सुनील बंसल, विनोद तावड़े और तरुण चुग शामिल हैं। ये तीनों नेता पार्टी के महासचिव हैं। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार ये टीम 2024 के लोकसभा चुनाव में उम्मीदवारों के लिए रणनीतियों पर काम करने के लिए और इनकी भूमिका को सीटों पर पहचानने के लिए बनाई गई है। जहां पर पार्टी पिछले 2019 के लोकसभा चुनाव में दूसरे नंबर पर आई थी, वहां पर भी पहचान होगी, रणनीति बनाई जाएगी, पूरा प्लान बनाया जाएगा। 400 सीटों का टारगेट रखा गया है। लेकिन इस पूरी खबर में मेन बात यह है कि अमित शाह कहाँ हैं। अमित शाह जो कि पहचान करते हैं, रणनीति के नाम पर चाणक्य नीति चलाते हैं, फिलहाल इस बार अमित शाह नहीं बल्कि तीन नेताओं को चुना गया है। और आखिर कौन है वो तीन नेता, उन पर बात करते हैं, फिर इसके बाद आपको सीटों का भी गणित बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं सुनील बंसल की। आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मौजूद है, खाना एंजॉय किया जा रहा है। चुनाव की तस्वीर है, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव है, मोदी जी के ठीक सामने बैठे हुए हैं, काफी नजदीक माने जाते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के। आप देख सकते हैं सुनील बंसल मौजूद है, केशव प्रसाद मौर्य मौजूद हैं और प्रधानमंत्री भी मौजूद हैं।
बता दें कि उत्तर प्रदेश के 2017 और 2022 चुनाव में, विधानसभा चुनाव में सुनील बंसल ने अहम भूमिका निभाई। उसके साथ ही 2019 के भी लोकसभा चुनाव में अहम भूमिका निभाई, लेकिन इस बार अहम भूमिका निभाने के लिए कमान ही उनके हाथ में दे दी गई है। तो ये है सुनील बंसल, जिनकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से नजदीकियाँ काफी ज्यादा है। लेकिन यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि गृह मंत्री अमित शाह से ज्यादा नहीं है। फिलहाल कमान इनको सौंपी गई है। पहला नाम है सुनील बंसल। दूसरी तस्वीर आपको दिखाती हूँ, ये है तरुण चुग, ये है तेलंगाना महासचिव और उसी के साथ ये भाजपा के भी महासचिव हैं। मोदी जी के साथ आप देख सकते हैं, इनकी भी तस्वीर है। मोदी से भी मिलना, उठना, बैठना, बड़े कद्दावर नेता हैं। दूसरे नंबर के नेता हैं ये, जो कि टीम बनाई गई है उसमें इनको शामिल किया गया है। और तीसरे आते हैं विनोद तावड़े, जो कि महाराष्ट्र के नेता हैं, महाराष्ट्र के बड़े नेता माने जाते हैं। ये 2014 से लेकर 2019 तक काफ़ी साइडलाइन किए गए, लेकिन फिलहाल अब इनको बड़ी कमान सौंपी गई है। और इसी के साथ ही आपको बता दें कि जब बीजेपी में की और फडणवीस की शिवसेना के साथ मिलकर सरकार चल रही थी महाराष्ट्र में, तब भी विनोद तावड़े ये वही शख्स हैं जिन्होंने काफ़ी बड़े-बड़े काम किए, इनको पद भी सौंपा गया। फिलहाल दरकिनार चल रहे थे, लेकिन अब तीन लोगों की टीम में 2024 के चुनाव के लिए 400 सीटों का टारगेट देकर बड़े कमान के साथ बड़े नेता बन चुके हैं। तो फिलहाल 2024 लोकसभा चुनाव की क्या तस्वीर निकलकर सामने आ रही है, इन तस्वीरों से आप समझ सकते हैं कि मोदी के साथ नज़दीकियां बढ़ाते हुए इन तस्वीरों ने कितना बड़ा कमाल कर दिखाया है। फिलहाल आपको बता दें कि अमित शाह ऐसा नहीं है कि चुनाव प्रचार नहीं करेंगे, चुनाव की कमान नहीं संभालेंगे, बड़े-बड़े निर्णय नहीं लेंगे। गृह मंत्री हैं, दूसरे नंबर के नेता हैं भारतीय जनता पार्टी में, वो सब तो करेंगे ही, चुनाव प्रचार तो करेंगे ही, लेकिन फिलहाल इस बार 2024 लोकसभा चुनाव में रणनीति बनाने के लिए सुनील बंसल, तरुण चुग और उसी के साथ विनोद तावड़े को चुना गया है। तो ये बड़ी कमान है, बड़ा बदलाव है, बड़ा फेरबदल है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से 2024 लोकसभा चुनाव के पहले। बता दें कि खबरें निकलकर सामने आ रही हैं कि ये जो फैसला, ये बड़ा, ये काफ़ी अहम फैसला है, क्योंकि अमित शाह का तो कद आप जानते ही हैं कि भारतीय जनता पार्टी में कितना बड़ा है और कितना ऊंचा है। अमित शाह और मोदी जी की दोस्ती तो आप जानते ही हैं, गुजरात से लेकर कैसे सत्ता परिवर्तन से लेकर कैसे 2014, 19 और 24 के चुनाव की बातें होती हैं। लेकिन फिलहाल 24 की कुछ तस्वीर बदलकर नजर आ रही है। फीडबैक लिया गया है जनता से, फीडबैक लिया लिया गया है नेताओं से, और इस फीडबैक के आधार पर तीन नेताओं को कमान सौंपी गई है और अमित शाह से दरकिनार किया गया है। फिलहाल अमित शाह चुनाव प्रचार तो करेंगे, लेकिन इस बार चाणक्य नीति नहीं बनाएंगे। यहाँ पर बात अगर सीटों के समीकरण की भी करें तो सीटों का समीकरण भी आपको बता देती हूँ कि कितनी सीटें कब लाई भारतीय जनता पार्टी। 2014 की अगर बात करें दो सीटें निकल कर आई भारतीय जनता पार्टी की। आप जानते हैं कि कैसे मोदी लहर चल रही थी, कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रोजेक्ट किया गया, मुख्यमंत्री थे गुजरात के, गुजरात मॉडल चलाया गया जिसने रंग दिखाया और दो सौ बयासी सीटें निकलकर सामने आई। 2019 की अगर बात करें तो 303 सीटें जीती भारतीय जनता पार्टी ने। 303 सीटें दो सौ बयासी से 303 पर आ गए। 2019 में भी अच्छी बढ़त बनाई और बहुमत के साथ सरकार बनाई। फिलहाल अब बात आई है 2024 की और 2024 में 400 सीटों का आंकड़ा रखा गया है, टारगेट रखा गया है। जो ये आप देख सकते हैं कि ये जो सीटें हैं ये लगातार टारगेट तो रखा जाता है फिलहाल, लेकिन 400 सीटें ये बहुत बड़ा आंकड़ा है। टोटल सीटें होती हैं 545, उसमें से 400 सीटों जीतने का दम भर रही है भारतीय जनता पार्टी, वो भी अमित शाह के बगैर। तीन नेताओं को मेन बनाया गया है, रणनीति तैयार की जा रही है। फिलहाल ये देखने वाली बात होगी कि 2024 के चुनाव में कितना कमाल दिखा पाती है भारतीय जनता पार्टी। लेकिन ये जो खबर है ये अपने आप में भी एक बड़ी खबर है। तो इस खबर पर आपका क्या कहना है? आपको क्या लगता है कि आखिर अमित शाह को इस बार चाणक्य नीति बनाने की कमान क्यों नहीं सौंपी गई है? फिलहाल जो भी आपका जवाब है इस सवाल के जवाब में कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।